यह जो एल है, यह जो इनिफोर्स है, वो पूरी तरह से अवेज है, जो हम लुएडा अथॉर्टी के पास आते हैं, तो अथॉर्टी कहते हैं कि नहीं, सिचाई की भागी जमीन है, सिचाई की भागी याँ पैसा जाता है, आखिर यह एल्ड अवेज तरिंगे से कैसे नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजोन लरायन, इस वक्त मैं मौझूद हूँ दिल्ली और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर पर, यानि की कालंदिक कुंच पर और इस वक्त मैं खड़ी हूँ यमना बैराज पर, जिसकी तस्व दिल्ली और उत्तर प्रदेश को जोड़ता है, यमना बैराज, आप उस तरफ देखेंगे तो आपको कालंदिक कुंच नजर आएगा, और इस तरफ आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश, यानि की नौइडा की सीमा यहां से शुरू हो जाती है, और यह वो जगा है जहां पर देखेंगे, अगर आपके घर अख़बार आता होगा, मुबाइल फोन में आप देखते होंगे, लेकिन बहुत सारे ऐसे विग्यापन हैं, जो रोड़ पे भी लगे रहते हैं, कई बार ऐसा होगा कि आपके नजर इन पर गई हो, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपकी इसे विग्यापन दिखाना चाहूंगी, अब आप यह पूछेंगे कि क्यूं, तो इसके पीछे बहुत बड़ी वजा है, यह शुरुवात यहां से और सबसे पहला जो एड़ आप देखेंगे, मैं चाहूंगी अपने क्यामरा परसन से कि जूम करके इस एड़ को दिखाए यह पहले एड़ की शुरुवात हो रही है, और जब इस एड़ के बारे में हम पूछते हैं, नुएड़ा अथॉर्टी से और सचाई विभाग से, तो असमंजस की स्थिती रहती है, यानि की कन्फ्यूजन की स्थिती, आखिर इसका रेवेन्यू कहां जा रहा है, क्योंकि यह जो एड़ है, यह जो इनी पोल्स है, वो पूरी तरह से अवैद है, इसका पैसा आखिर किसकी जोली में जाता है, क्या यह सिचाई विभाग के पास जाता है, क्या यह नुएड़ा अर्थॉर्टी के पास जाता है, जब हम सिचाई विभाग के पास जाते हैं, तो कहते ह जाता है और जब हम अधिकारियों से मुलाकात करते हैं तो निटार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थार्थ पहले तो पल्ला जाडने की कोशिश कैमरे के सामने नहीं आएंगे, बात नहीं करेंगे, जो छोटे अधिकारी कहते हैं कि बड़े अधिकारियों को पता है, हमें उस मामले में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन जब हम बहुत जादा जोर डालते हैं, उनसे पूछने की कोशिश करते हैं, तो कहते हैं कि हमने सिचाई विभाग को लेटर ले दिया है, उनसे पूछा है पतलिकर कि क्या रेवन्यू आ रहा है, आप सोचिए, लाखो करोडों रुपे महीने में आता है, इन एड्स का, जो आप मेरे पीशे देख रहे हैं, जहां से शिरवात हो रही है एड् बढ़ेगा और ऐसे तमाम एड्स हम आपको दिखाएंगे कि अवे तरीके से लाखो करोडों रुपे नड़ा थर्टी या सिचाई विभाग के जोली में जा रहा है, सभी अधिकारी इस पर चुपी सादे होए हैं और सभी अधिकारी इस पर कुछ भी बोलने के लिए तयार नहीं है, और ये खेल अभी का नहीं है, ये खेल बहुत पुराना है, ये खेल है सालों से चला रहा है, आपने देखा होगा बहुत सारे दिली के ऐसे लोग होगे, बहुत सारे तरप्रदेश के ऐसे लोग होगे, जो नौएडा नौकरी करने आते हैं, नौएडा से दिली न नहीं कहता सब चुपी साधे बैटे हैं जीरो चॉलरेंस की निती अपनाने की बात की जाती है लेकिन जीरो चॉलरेंस देखी आप इन पर कोई कुछ नहीं बोलता अवेड तरीके से अगर नर्डा थॉल्टी के हम बात करें तो अगर आप एक जंडा लगाना चाहते है ना तो है और जवाब तलाशनी की कोशिश हम कर रहे हैं आज यह पहला पड़ाव कालिंदी कुझ है इसके बाद फिर आगे भी हम बढ़ेंगे और आगे से तमाम तस्वीर हम आपको दिखाएंगे और एक के बाद एक मैं चाहूंगी अपनी सायोगी से कि जो एड यहां पर लगे ह पर नहीं की जाती है नेदर ठोटी चिप है सिचाई भी भाग चुप है लेकिन कोई सुनवाई यहां नहीं होती है क्योंकि मसला पैसो का है पैसा जेब गरम होती है हरे हरे नोट आते हैं तो कोई भी कुछ नहीं बोलता तो सवाल अब यही है निउस्वल इंडिया यही पाइदा होता है तो यह दो एड आपने देखे हैं और सिर्फ यह दो नहीं है अंगिनत हैं जिनकी गिनती करना भी मुश्किल है आप देख सकते हैं मैं चाहूंगे क्यामरा पर्सन से कि वो दिखाएं यह जो एड है यह पूरी तरह के से अवैद है अवैद तरीके से यह ज किसके जानकारी किसके पास है किस से हम सबाल करें कौन जवाब देगा क्योंकि लगाता है कि सचाई विभाग करें वेन्यू जा रहा है कोई कहता है कि ले रही है क्योंकि जमीन उनकी है और यह देखें बड़े-बड़े ब्रैंड्स की एड है अब देखें इसे लाखों रुपए और इन सभी अगर हम यूनिपोल्स की बात करें तो करोल रुपए आता होगा लेकिन किसकी जेब में जाता है ये सवाल है क्यों जाता है कैसे जाता है किस अधिकारी को पता है ये भी बड़ा सवाल है कोई अधिकारी कुछ नहीं गयता समर दीके बड़ा ब्रैंड है लग्जरी लैंड है और यहां पे पैसा किसके पास जा रहा है इन्होंने क्यों लगाया है किसने पर्मीशन दी है किसकी पर्मीशन के बाद यह निए पोल्स लगे हैं कोई कुछ भी कहने के लिए तयार नहीं है तो यह थी कालिंदी कुंज और जो यमना बैराज है यहां से जब एड की शुरुवात होती है यह खतम होती है ओखला बर्ड सेंचुरी जाकर और ऐसे में दस या बारा पोल्स हमने आपको दिखाए हैं जहां पर भरमार्थी एड्स की यहां नहीं होती है किसके पास पैसा जा रहा है किसकी जोली में जा रहा ह किसकी जेब गरम हो रही है सबसे बड़ा सवाल यही है पिशली सरकारों से चला रहा है अखिलेश की शरकार थी तब से ही चला रहा है लेकिन तब से अब तक कोई कारवाई नहीं होती जीरो चॉलरेंस की नीती अपनाने की बात होती है लेकिन जीरो चॉलरेंस की नीती में सव लिए है कि जब अधिकारी लगातार उन पर कारवाई की जा रही है तो नुएदा अठोर्ती में जो अधिकारी हैं जो कारवाई करने से बश्टे हैं उन पर क्यों एक्षन नहीं लिया जा रहा बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिन पर बात होती है बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जो रोजाना आप टेलजन स्प्रीम पर देखते होंगे तमाम चैनलों पर देखते होंगे लेकिन कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो ना तो दिखाई देते हैं ना सुनाई देते हैं बड़े बड़े अधिकारी जानते हुए भी इन्हें अंदेखा करने के हैं आज जैसे ही मुद्दे लेकर न्यूजवल इंडिया ग्राउन जीरो पर उत्रा है रियालिटी चेक करने के लिए आप मेरे पीछे देख सकते हैं कुछ पोल्स और इन पोल्स के ओपर ये लगे ये जो एलवर्टिस्मेंट है पूरी तरीके से अवैद है और जो ये रोल आप देख रहे हैं ये विकास मार्ग है सीधा नोईडा एक्स्टेंशन की तरफ जाता है एक नहीं दो नहीं बहुत सारे ऐसी एड है जो आप तस्वीरों में देख सकते हैं पहले आप एक होंगी उसके बाद पिर तीसरा और चौथा और ना जाने कितने अंगिनद ऐसे हैं जो खत्म नहीं होते आखिर ये अवैद तरीके से कैसे चल रहे हैं नड़ा अथोरिटी इस और कोई ध्यान नहीं दे रहा कई ऐसे विभाग के अधिकारी है जो ये कहते हैं हमें नहीं पत कई बार बात करने की कोशिश ही गई लेकिन हीला हवाली हर बार ऐसे ही होता है तो आज इस सफर की हम शुरुवात कर रहे हैं इस तास्तान की हम शुरुवात कर रहे हैं और ये सफर यहां रुकने वाला नहीं है विकास मार्ग सीधे नोयडा एक्सेंशन उसके बाद पिर आ यह हमारा अगला पराव है और यहाँ इसले मौजूद है क्योंकि यहाँ पर भी हमने ऐसी तस्वीरे देखी हैं ऐसे यह वैद एड़ देखे हैं जो लगे में है यूनिपोल पर एक यूनिपोल आप मेरे पीछे देखेंगे यह यूनिपोल है लेकिन खाली है इसमें अविद यहां पर अवय तरीके से जो पैसा आ रहा है फिर वो कैसे आएगा सवाल तो यह भी है इससे आगे में ले चलती हूँ अपने क्यामरा परसर अपने सयोगी सर्टार से कहूंगे कि आगे चलिए और दिखाईए कि ऐसे और बहुत सारे एड हैं जो अवय तरीके से लगे हुए ह तो यह तस्वीरे हम इसलिए दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको क्यूंकि हम चाहते हैं कि आखिर जो आम जनता है उनसे चीज़े चुपी क्यूं है और आखिर जब Zero Children's की बात आती है तो अधिकारी चुपी क्यूं साथ लेते हैं नेडा अथर्टी आखिर इस पर जवा जिसके भी पास आता है वो फिर क्लियर क्यूं नहीं करता ये बड़ा सवाल है तो आज अब मैं पूरी तरह से ठक गई हूं क्योंकि हमने तीन पड़ाव आपको दिखाए हैं पहला कारंदी दूसरा विकास मार्ग नुएडा एक्सेंशन के पास और तीसरा ये सेक्टर 11 तो चाहते हैं कि नुएडा अथौर्टी भी देखे सुचाई भी भाग भी देखे और नुएडा की जनता और दिल्ली की जनता भी देखे फिर फैसला आपका है और जवाब देही अधिकारियों की हैं जिनकी जेब में पैसा जा रहा है लाखों करोडों रुपए जा रहा ह और अगर ऐसा जवाब नहीं आता मैं इंतजार करूँगी जवाब आने का अगर जवाब नहीं आता तो फिर मैं निकलूँगी नुएडा की गलियों में नुएडा की सडकों पर अलग-लग सेक्टर्स में और ऐसे तमाम जो एड्स है एक बाद फिर आपके सामने देखेगा कि आपकी नुएडा अथर्टी और सचाई विभाग किस तरीके से अवैध कमाई कर रही है आपका पैसा आप रोड टेक्स देते हैं लेकिन आपका पैसा जो है वो अथर्टी और सचाई विभाग की जेम में जाता है फिलाल कि इतना आप बढ़े रहें यूजव आखिर यह अवेज तरींगे से कैसे चुन्वें है लेड़ा अथोरटी की सो रुपने चाहने की रहा है करिये से विभाग के अरफकानी है इसे कहते हैं हमें नहीं अगर इसे दाखों रुपए अर इसे अगर हम यूनिपोल्स की बात करें तो करोन रुपए आता होगा